इस कड़ी एड़िक में आप सभी का बहुत-बहुत सवागत है इस वीडियो में भी हम लियर मासिंग के बारें बात करेंगे तो चलिए एक इमेज को इंपोर्ट कर लेते हैं और मैं इस इमेज को इंपोर्ट करता हूँ मुझे क्या करना है अच्छली हाँ पर मैं ब्रश चेंज कर लेता हूँ मैं सॉफ्ट कराउंट ब्रश लेता हूँ मुझे क्या करना है कि मुझे इस इमेज में जो ये पेड़ को दे हैं मुझे इनका कलर चेंज करना है कलर चेंज मीन्स इनको और ज़्यादा सैचुरेट करना है और ज्यादे green करना है तो हम उसके लिए क्या करेंगे मैंने F7 को प्रेस किया और इस layer को मैंने Ctrl J करके duplicate किया और नीचे वारे layer को मैंने hide किया मैं यहाँ पर click करता हूँ और मैं adjustment layer पर जाऊँगा और यहाँ पर hue and saturation पर click करूँगा ठीक है अब यहाँ पर कौन सा color है green तो मैं master पर जाए green check करता हूँ यहाँ पर greens है और hue याँ आपको green change करना हो तो green change हो जाएगा लेकिन मुच्छे के करना है और मैं इसे under कर लेता हूँ मुच्छे के करना है green को saturated करना है यानि green को और साधा green करना है तो मैं saturation पर आऊँगा और इस bar को थोड़ा increase करूँगा अब जैसे मैं increase कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कुछ effect यहाँ पर भी आ गया है और कुछ यहाँ से image कुछ खराब हो रही है हाँ पर तो मैं इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ या मेरे ख्याल से इतना सही है लेकिन आप देखेंगे ना तो यह दिवार है वाली यह भी कुछ हद तक green हो चुकी है हम इसको adjustment layer को off, on करके check करेंगे एक बार अब यह भी हाँ पर green रहा गया है अब मैं चाहता हूँ कि इस hue and saturation का effect सिर्फ पेड़ पोदो पर रहे है और कहीं भी ना है फाइन, hue and saturation में पहले से mask है लगा हुआ, यह hue and saturation है और यह mask है ठीक है, मुझे ही करना पड़ेगा कि इस mask को inverse करना पड़ेगा यानि control eye press करता हूँ ठीक है जो effect था हमारा वो गयब हो गया है और यहाँ पर white brush है तो अगर मैं paint करूँगा तो hue and saturation so होने लगेगा like यह ठीक है तो मुझे ही पर paint करना है बस कहीं और नहीं करना है कि मुझे जो चीज़ शो करना है मैं वहीं पर paint करूँगा कुछ ही इस तरह आप देखेंगे कि effect बढ़ने लगा हलका हलका कि आपको स्रीव वहीं paint करना है जहाँ आपको hue and saturation चाहिए like अगर मैं बाहर करूँगा आप देखेंगे बाहर भी हो रहा है fact लेकिन मैं express करूँगा जिससे black foreground में आ जाएगा और मैं हाँ पर remove करूँगा हलका कि मुझे इतना जादा बाहर नहीं चाहिए अगर यह पहले जैसे condition में रहा उपर से तो कुछ दिक्कत वाली बात है नहीं fine उतना और अगर मैं एक बार चेक करके देखूँ कितना फर्क है पहले कुछ ऐसे था और अब कुछ ऐसा यानि हम और जादा green कर चुके हैं saturated कर चुके हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा